ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। नमस्कार मित्रों, मैं वीडियो छोटा कर रहा हूँ क्योंकि उस पर जो मैं पहले वीडियो बना रहा था उस पर ज़्यादा ना व्यूज आते हैं, ना कमेंट, ना लाइक, ना शेयर होते हैं, ना सब्सक्राइब आते हैं। तो मैंने जो प्रयास किया है कि अब मैं ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम से ही चालू करूँगा आज का vichar. और मुझे vichar में भी ये लग रहा है कि आप लोगों को कबीर के दोहे सुनते सुनते आप बोर होने लगे हैं, तो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ रहीम का दोहा। बढ़िया। जाल परे जल जात बही तजि मीनन को मोह, रहीमन मछली नीर को तऊ न छाड़त छोह रहीमा, तऊ न छाड़त छोह। रहीम दास जी कहते हैं कि जब मछली को पकड़ने के लिए जाल डाला जाता है तो मछली वो जल में फंस जाती है। जाल परे जल जात बही तज मीनन को मुँह, और जल जो है वो बह जाता है, वो मछली का साथ नहीं देता है। और मछली का प्रेम देखिए जल से कि वो बाहर निकलते ही अपने प्राण त्याग देती है जल के बिना। ऐसा ही प्रेम जिसके अंदर होगा वो प्रेममय होगा, वो उसका प्रेम भगवत प्रेम भगवान को वही पा सकता है जिसका प्रेम मछली और जल के प्रेम के समान है। वही अपने कन्हैया से, अपने बांसुरी वाले से, अपने राम से वही लगन लगा सकता है जिसका प्रेम मछली और का, जिस प्रकार मछली का प्रेम पानी के प्रति है, उसी प्रकार अगर हम भगवान से प्रेम करें तभी हमें भगवान प्राप्त हो सकता है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।